नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। यदि दोस्तों आप भी एक पेंशन धारक हैं, दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था या कुष्ठ अवस्था में से कोई भी आपकी एक पेंशन बनी हुई है, आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। इन पेंशन धारकों को नवंबर महीने की नहीं दी जाएगी पेंशन। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, इनको अक्टूबर महीने की पेंशन मिल चुकी है, सितंबर महीने की, अगस्त महीने की, जुलाई महीने की, जून महीने की, मई महीने की, लेकिन दोस्तों अभी तक इनकी नवंबर महीने की पेंशन नहीं आई है। किन लोगों की सरकार pension transfer कर रही है और किन लोगों को यानी कि पेंशन नहीं दे रही है, क्या कारण है, कारण आपको बताया जाएगा। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। हम बात कर रहे हैं पेंशन योजना के बारे में। आप हरियाणा, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, बिहार, किसी भी राज्य के आप पेंशन धारक हो सकते हैं। सभी राज्यों में सरकार अलग-अलग पेंशन को ट्रांसफ़र कर रही है। किसी राज्य में चार सौ रुपये दे रही है, जैसे कि बिहार राज्य है। हरियाणा सरकार की बात करें तो हरियाणा सरकार दो हज़ार पाँच सौ रुपये अभी फ़िलहाल करंटली में पेंशन धारकों को ये पेंशन राशि दे रही है। इसी प्रकार से यदि हम उत्तर प्रदेश राज्य की बात करें तो उत्तर प्रदेश में दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, इन तीन पेंशन धारकों को तीन महीने के बाद चौथे महीने में तीन हज़ार रुपये सरकार बैंक खाते में pension transfer करती है। लेकिन उत्तर प्रदेश में जो kushtawasta pension धारक हैं, पेंशन का लाभ ले रहे हैं, उन्हें प्रति माह तीन हज़ार रुपये सरकार पेंशन देती है। इसी प्रकार से यदि हम उत्तराखंड राज्य की बात करें तो उत्तराखंड राज्य में भी पहले वहाँ पर बारह सौ रुपये प्रति माह पेंशन दी जाती थी, लेकिन सरकार अब फिलहाल करंटली में एक हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति माह पेंशन के हिसाब से तीन महीने के बाद सरकार pension transfer करती है उत्तराखंड राज्य में। तो दोस्तों तीन महीने के बाद चौथे महीने में उत्तराखंड राज्य में भी चार हज़ार पाँच सौ रुपये पेंशन दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था पेंशन धारकों को ये पेंशन राशि देती है। अब दोस्तों अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश की तो हिमाचल प्रदेश में भी आठ सौ पचास रुपये से लगाकर एक हज़ार सात सौ रुपये तक की सरकार pension transfer करती है। यह निर्भर करता है कि आप किस राज्य में रहते हैं और आपकी राज्य सरकार कितनी पेंशन लाभार्थियों को यहाँ पर बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर रही है। अब दोस्तों कारण समझ लीजिए कि किन कारण की वजह से सरकार यहाँ पर पेंशन नहीं भेज रही है और किन लाभार्थियों के बैंक खाते में सरकार pension transfer कर रही है। सबसे बड़ा कारण है, कुछ राज्य ऐसे हैं जिनमें ई के वाई सी सरकार बोल रही कि आप ई के वाई सी कराइए तभी आपके बैंक खाते में pension transfer की जाएगी, अन्यथा आपको पेंशन का लाभ नहीं मिल पाएगा। इन्हीं कारणों की वजह से कुछ ऐसे पेंशन धारक हैं जिन्होंने अपना ई के वाई सी नहीं कराया और उनके बैंक खाते में सरकार pension transfer नहीं कर रही है। ई के वाई सी कराने के लिए आपके पास जो डॉक्यूमेंट है, दस्तावेज है, वह आपका आधार कार्ड होना चाहिए। पहला है आपका मोबाइल नंबर, यानी कि दोस्त पहला है आपका मोबाइल नंबर, दूसरा है आपका आधार कार्ड, ये दो दस्तावेज आपके पास होना चाहिए और नज़दीकी सी एस सी सेंटर पर जाकर अपना ये ई के वाई सी कार्य पूरा करा सकते हैं। अभी भी कुछ ऐसे पेंशन धारक हैं जिन्होंने अपना ई के वाई सी नहीं कराया है। और दूसरा कार्य, आपको कुछ राज्य ऐसे हैं जिनमें आपका जीवन प्रमाणीकरण मांगा जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, आपका जीवन प्रमाणीकरण प्रमाणीकरण आपको ये अपना जीवन प्रमाणीकरण करा लेना है, क्योंकि दोस्तों कुछ ऐसे पेंशन धारक हैं जो गलत तरीके से अपने दस्तावेज बनवाकर सरकार से पेंशन का लाभ प्राप्त कर रहे थे, वे अपात्र श्रेणी में आ चुके हैं। इस वजह से सरकार सभी राज्य में KYC करा रही है और कुछ राज्य ऐसे हैं जिनमें यहाँ पर जीवन प्रमाणीकरण मांगा जा रहा है। सरकार का ये कहना है जो पात्र व्यक्ति हैं और उनको ही पेंशन का लाभ दिया जाएगा, जो अपात्र हैं उनके बैंक खाते में कोई pension transfer नहीं की जाएगी, हमेशा के लिए पेंशन यानी कि उनकी बंद कर दी जाएगी, रद्द कर दी जाएगी। और दोस्तों दूसरा कार्य जो आपको करना है, यहाँ पर आप समझ लीजिए, यदि आप उत्तर प्रदेश राज्य के अधीन आते हैं तो यदि आपका बैंक खाता जिला सहकारी बैंक लिमिटेड में है तो आपके बैंक खाते में कोई भी पेंशन राशि ट्रांसफ़र नहीं की जाएगी। आपको अपना बैंक खाता, ये जिला सहकारी लिमिटेड जो बैंक है आपका, वह आपको बंद करा लेना है और एस बी I, Canara, Punjab किसी में भी अपना बैंक खाता ओपन करा सकते हैं और उसकी फ़ोटो स्टेट कराकर अपने बैंक जिसमें आप नया बैंक खाता खुलवाते हैं और अपना आधार कार्ड, जी हाँ दोस्तों, पासबुक की फ़ोटो स्टेट करा लेनी है आपको नए बैंक की जिसमें आपका खाता खुलवाएंगे, और दूसरा आपका आधार कार्ड और मोबाइल नंबर, इन तीनों दस्तावेज की आपको फ़ोटो स्टेट कराकर जो भी आपका विकास भवन है वहाँ पर आपको ये जमा कर देने हैं। एक डेढ़ हफ्ते के अंदर ही आपका जो पेंशन रुका हुआ है वे सभी आपके बैंक खाते में सरकार ट्रांसफ़र कर सकती है। तीसरा कार्य उन सभी पेंशन धारकों को करना है जिसका बैंक खाता काफ़ी ज़्यादा समय पुराना है। उन पेंशन धारकों को पहला डॉक्यूमेंट आपका आधार कार्ड आ जाता है, दूसरा है आपका मोबाइल नंबर, तीसरा जो दस्तावेज है वह आपका पैन कार्ड है। यानी कि दोस्तों आपको क्या कराना है, आपको अपने बैंक खाते का bank kyc कराना है, बैंक सत्यापन करा लेना है। ये तीन कार्य आपको करा लेने हैं। इससे आपका यह होगा जितने भी आपकी रुकी पेंशन है जिसका बैंक खाता इनवैलिड दिखा रहा है वह वैलिड हो जाएगा और आपका यहाँ पर जो सभी गलती और हो रही है वे समाज कल्याण अधिकारियों द्वारा देख ली जाएगी और आपके बैंक खाते में पेंशन को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। जब वह वहाँ से आपकी परमिशन मिल जाएगी तो ऊपर फॉरवर्ड आपके डॉक्यूमेंट यहाँ पर कर दिए जाएंगे। इस जितने भी आपकी रुकी पेंशन है, चाहे आपकी तीन महीने की हो या चार महीने की हो या छः महीने की हो, ये पेंशन सरकार रुकी pension transfer कर रही है। आप हमारी प्रीवियस जो पिछली वीडियो है वह आप चेक कर सकते हैं, उसमें हमने आपको बताया है कि सरकार नौ हज़ार रुपये तक की pension transfer कर रही है, छः हज़ार भी दिए जा रहे हैं और तीन हज़ार रुपये भी सरकार की तरफ से दिए जा रहे हैं। जिन पेंशन धारकों के यह कार्य अब तक पूरे नहीं हुए हैं उन्हें यहाँ पर 2023 में पेंशन नहीं दी जाएगी। यदि आपकी भी नवंबर महीने की या पिछले तीन महीने की या चार महीने की पेंशन रुकी है वह भी आपको लाभ यहाँ पर दे दिया जाएगा।
आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।